आईफोन यूज करते हो तो ये सात शॉर्टकट्स आपके आईफोन में जरूर होने चाहिए। वैसे इनमें से फोर्थ एंड सेवन शॉर्टकट आज तक का one of my favourite shortcuts है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित। टेक्नोलॉजी की दुनिया में हर दिन अगर कोई नया सीखना चाहते हो तो ये चैनल स्पेसिफिकली आपके लिए। तो चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले शॉर्टकट के बारे में। तो आपके आईफोन से आप फ्लैश लाइट तो यूज करते ही होंगे, लेकिन एवरी टाइम जब भी यूज करना होता है आप ऑन करते हो एंड मैन्युअली जाके उसको आप ऑफ करते हो। लेकिन अगर मैं आपको बताऊं कि एक ऐसा शॉर्टकट है जिसमें उस फ्लैश के साथ एक टाइमर आप सेट कर सकते हो, that is five minutes, ten minutes या थर्टी मिनट्स के बाद वो फ्लैश लाइट ऑटोमेटिकली ऑफ हो जानी चाहिए। तो वो करने के लिए ये शॉर्टकट आपको बहुत काम आएगा। तो उसके लिए हम शॉर्टकट्स का ऐप ओपन करेंगे एंड यहाँ पे आपको ये वाला शॉर्टकट इंस्टॉल कर लेना, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। अब एक बार ये शॉर्टकट आप इंस्टॉल कर लेते हो, उसके बाद जैसे यहाँ पे आप टैप करोगे यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएंगे five minutes, ten minutes, thirty, sixty. हम फिलहाल फाइव मिनट्स कर लेते हैं एंड जैसे फाइव मिनट्स में टैप करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरा फ्लैश लाइट ऑन हो चुका है एंड पाँच मिनट के बाद ऑटोमेटिकली मेरा फ्लैश लाइट ऑफ हो जाएगा। लेकिन एक चीज याद रखना, जब तक ये टाइमर खत्म नहीं होता है तब तक और कोई शॉर्टकट आप यूज नहीं कर पाओगे। तो वैसे तो ये छोटा सा शॉर्टकट है, लेकिन कभी कभार एक काम आ सकता है आपको। अब स्पैमिंग के दुनिया में हम सबको बहुत सारी ऐसी अननोन वेबसाइट की लिंक्स आती है, whether in the form of email, WhatsApp या फिर मैसेजेस, एंड उनके ऊपर क्लिक करने से पहले हम थोड़ा सा कतराते हैं। लेकिन एक शॉर्टकट है जो आपको रन करना ये आपको बता देगा कि वो वेबसाइट क्या आपके लिए सेफ है। एंड एक बार आपको पता चल जाएगा वो वेबसाइट सेफ है, उसके बाद जाके आप उस वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हो। आइए बता दूं कैसे ये शॉर्टकट आपको यूज करना है। तो वंस अगेन हम आएंगे शॉर्टकट्स में एंड यहाँ पे आपको ये वाला शॉर्टकट यूज करना है जिसका नाम है वेब रेपुटेशन। अगेन जितने भी शॉर्टकट्स है उन सब की लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे वेब रेपुटेशन पे आप जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे सबसे पहले वो यूआरएल आपको कॉपी करके पेस्ट कर देनी है। इन my case मैं इंस्टाग्राम डॉट कॉम कर रहा हूँ एंड यहाँ पे डन पे क्लिक कर रहा हूँ। अब यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शन मिल जाएंगे। आप वेब ऑफ ट्रस्ट पे क्लिक कर सकते हो, यूआरएल वॉइड पे क्लिक कर सकते हो, वायरस टोटल, ये सारे ऑप्शंस यहाँ पे आपको मिल जाते हैं जो आप चेक कर सकते हो उस पर्टिकुलर वेबसाइट के बारे में। फिलहाल हम सिर्फ बेसिक काम कराएंगे, that is web of trust. तो यहाँ पे my what dot com open हो चुका है एंड यहाँ पे वो चेक कर रहा है कि ये वेबसाइट सेफ है कि नहीं। तो इंस्टाग्राम कंप्लीटली सेफ है। इनफैक्ट नीचे आपको कुछ रिव्यूज भी देखने को मिल जाएंगे। तो कोई भी अननोन वेबसाइट को ओपन करने से पहले ये शॉर्टकट में आके वो वेबसाइट के बारे में सारे डिटेल्स आपको चेक कर लेने चाहिए। अब ऑनलाइन अगर आपको कुछ भी सर्च करना है तो यूजुअली हम ये करते हैं कि ब्राउजर ओपन करते हैं, उस पर्टिकुलर वेबसाइट पे जाते हैं या फिर वो पर्टिकुलर ऐप ओपन करते हैं, वहां जाके सर्च करते हैं। लेकिन ये शॉर्टकट में आप जो भी सर्च करना चाहते हो वो आप जैसे एंटर करोगे वहां पे आपको पूछा जाएगा कि आपको यूट्यूब पे सर्च करना है, क्या आपको गूगल पे सर्च करना है, बिंग पे सर्च करना है या फिर ट्विटर पे सर्च करना है, एंड डायरेक्टली आपको वो पर्टिकुलर ऐप या फिर वेबसाइट पे लेके जाएगा। तो यहाँ पे आपको ये वाले शॉर्टकट पे क्लिक करना है जिसका नाम है सर्च ऑन। जैसे यहाँ पे टैप करोगे सबसे पहले आपको क्या सर्च करना है वो यहाँ पे लिख लेना है। हमारे केस में हम लिखेंगे ologyntech एंड यहाँ पे क्लिक करेंगे डन पे। अब जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे आप गूगल पे सर्च कर सकते हो, ट्विटर पे कर सकते हो, यूट्यूब पे कर सकते हो, रेडिट पे कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे मैंने ट्राई किया, लेकिन फिलहाल ये वाला ऑप्शन वर्क नहीं कर रहा है। अमेजॉन पे आप सर्च कर सकते हो एज वेल एज बिंग पे सर्च कर सकते हो। यहाँ पे हम यूट्यूब सिलेक्ट करेंगे एंड जैसे आप यूट्यूब सिलेक्ट करोगे ऑटोमेटिकली यूट्यूब ओपन हो जाएगा एंड वहाँ पे आपको जो सर्च करना है वो टर्म ऑलरेडी यहाँ पे एंटर हो चुका है एंड यहाँ पे उसके सर्च रिजल्ट्स भी आपको देखने को मिल जा रहे हैं। आइए एक और सर्च यहाँ पे कर लेते हैं, लेकिन इस बार हम सिलेक्ट करेंगे बिंग। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ologyntech बिंग के थ्रू सर्च हो चुका है। अब आईफोन पोर्ट्रेट पिक्चर तो बहुत ही बढ़िया क्लिक करता है, लेकिन कितनी बार हम पोर्ट्रेट पिक्चर नहीं क्लिक करते, एक नॉर्मल पिक्चर क्लिक करते हैं एंड अब जाके उस नॉर्मल पिक्चर को हम पोर्ट्रेट मोड में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो ये वाला शॉर्टकट यही काम करेगा। अब यहाँ पे फोटोज में एक पिक्चर है जो मैंने पोर्ट्रेट मोड के थ्रू क्लिक नहीं किया है, एक नॉर्मल सा पिक्चर है, इस नॉर्मल पिक्चर को मेरे को पोर्ट्रेट मोड में कन्वर्ट करना है। तो उसके लिए हम आएंगे शॉर्टकट्स में एंड ये वाला शॉर्टकट एक्सेस करेंगे जिसका नाम है ऐड Portrait Effect. तो जैसे इस पर मैं टैप करूंगा, सबसे पहले मेरे को पूछा जाएगा क्या मेरे को नया पिक्चर क्लिक करना है या फिर अपनी फोटो लाइब्रेरी से लेना है। तो हम फोटो लाइब्रेरी से ये वाली पिक्चर सेलेक्ट करेंगे एंड यहाँ पे ये वाला पिक्चर हम सिलेक्ट कर लेते हैं एंड उसके बाद यहाँ पे आपको पूछा जाएगा इसकी ब्लर इंटेंसिटी आपको कितनी रखनी है। मेरे केस में इंटेंस सेलेक्ट करूंगा एंड जैसे सिलेक्शन कर लूंगा मैं, उसके बाद आप देख सकते हो ये जो नॉर्मल सा पिक्चर है उसमें Portrait Effect ऐड हो चुका है, बैकग्राउंड कंप्लीटली ब्लर हो चुका है एंड यहाँ पे एरो पे क्लिक करके इस पर्टिकुलर पिक्चर को आप फोटोज में सेव भी कर सकते हो। अब नेक्स्ट आपके वाईफाई से आपने कनेक्ट कर लिया एंड उस नेटवर्क से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए ये पर्टिकुलर शॉर्टकट आपको निकाल के देगा एंड इसके लिए ये वाला शॉर्टकट आपके बहुत काम आएगा। नाम है नेटवर्क टूल। तो यहाँ पे जैसे आप टैप करोगे आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो अगर आपको आपके वाईफाई का इंफॉर्मेशन जानना है तो आप यहाँ पे टैप कर सकते हो। स्पीड टेस्ट करना है तो आपको कोई और ऐप में जाने की जरूरत नहीं या फिर कोई पेज ओपन करने की जरूरत नहीं, डायरेक्टली यहाँ पे आके आप स्पीड टेस्ट कर सकते हो, टेस्ट पिंग कर सकते हो, कोई भी एडवांस इंफॉर्मेशन चाहिए तो वो भी ले सकते हो। फिजिकल आईपी लोकेशन, आपका लोकेशन मैप में कहाँ पे है वो भी आप चेक कर सकते हो। That is for example यहाँ पे मैं वीपीएन यूज कर रहा हूँ तो वीपीएन के थ्रू एग्जैक्ट कौन सा लोकेशन है वो मैं यहाँ से आके ट्रैक कर सकता हूँ। एंड ऑफकोर्स मैं अपने वाईफाई को भी शेयर कर सकता हूँ यूजिंग अ क्यूआर कोड। लेकिन हमारे केस में हम क्लिक करेंगे do a speed test and उसके बाद इसको आपको एक बार अलाउ कर देना है and next fast dot com पे लेके जाएगा एंड वहां पे आपके इंटरनेट की स्पीड ये चेक करेगा। फिलहाल मेरा इंटरनेट थोड़ा फ्लक्चुएट हो रहा है इसलिए काफी कम स्पीड आपको देखने को मिल रही है। अब नेक्स्ट एक शॉर्टकट है जिसमें आप जो भी लिखोगे उस टेक्स्ट को ऑडियो में कन्वर्ट करके देगा। तो जो भी आपके आईफोन से बुलवाना चाहते हो ये शॉर्टकट वही काम करेगा आपके लिए। एंड उसके लिए आपको ये वाला शॉर्टकट ओपन करना है, that is turn text into audio. जैसे इसके ऊपर आप टैप करोगे यहाँ पे आपको टेक्स्ट एंटर करने का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आपको जो भी बुलवाना है वो आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है। नेक्स्ट आपको क्लिक करना है डन पे एंड यहाँ पे प्ले पे क्लिक करके आपने जो भी टाइप किया है वो आप सुन सकते हो।
Subscribe to this channel.
इतना ही नहीं, यहाँ पे ट्रिपल डॉट पे क्लिक करने के बाद आपको चेंजेस भी कर सकते हो। तो यहाँ पे शॉर्टकट इनपुट के बाजू में जो आपको एरो दिख रहा है वहां पे क्लिक करने के बाद आप इस ऑडियो का रेट चेंज कर सकते हो, पिच चेंज कर सकते हो, लैंग्वेज चेंज कर सकते हो, एज वेल उसकी वॉइस भी यहाँ पे आके चेंज कर सकते हो आप। अब आपके आईफोन से आप कोई भी फोटोज एंड वीडियोस AirDrop तो कर सकते हो दूसरे एप्पल डिवाइसेस को, लेकिन अगर आपको कोई स्पेसिफिक मैसेज टाइप करना है या फिर ड्रॉ करके भेजना है थ्रू एन AirDrop, तो वो ऑप्शन आपका आईफोन नहीं देता है, लेकिन ये शॉर्टकट यही चीज आपके लिए करके देगा। लेकिन कमेंट करके मुझे जरूर बताना कि इस वाले ऑप्शन को आप कैसे यूज करने वाले हो। तो इसके लिए आपको ये वाला शॉर्टकट यूज करना है जिसका नाम है AirDrop. एंड जैसे इसके ऊपर आप टैप करोगे, यहाँ पे ऑफकोर्स मैं इंस्टॉल नहीं करना चाहता हूँ एक्स्ट्रा कोई भी ऐप, इसलिए मैं नो थैंक्स कर ले रहा हूँ। एंड नेक्स्ट आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जा रहा है कैनवास या फिर प्लेन टेक्स्ट। तो इन माई केस मैं सिलेक्ट करूंगा कैनवास। एंड यहाँ पे हम लाइट बैकग्राउंड सिलेक्ट कर लेंगे एंड यहाँ पे कुछ भी लिख लेंगे, फॉर एग्जाम्पल हेलो लिख लेता हूँ यहाँ पे। एंड उसके बाद इसको करेंगे डन पे क्लिक। यहाँ पे इसको अलाउ कर लेते हैं। एंड AirDrop पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप सर्च कर सकते हो किसको आप सेंड करना चाहते हो। तो फिलहाल पास में ये वाला फोन पड़ा हुआ है, इसके ऊपर जैसे मैं टैप करूंगा आप देख सकते हो मेरा जो दूसरा फोन है वहां पे ये AirDrop रिसीव हो चुका है। एंड जैसे एक्सेप्ट पे मैं क्लिक करूंगा ये पिक्चर मेरे फोटोज में जाके सेव हो चुका है। आइए दूसरा ऑप्शन एक बार सेलेक्ट करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे टैप करेंगे, नो थैंक्स करेंगे एंड यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे send plain text and again same हम यहाँ पे हेलो लिखेंगे एंड यहाँ पे क्लिक करेंगे डन। उसके बाद अलाउ वंस करना है एंड AirDrop सेलेक्ट करके जो भी रिसीवर है उसको आपको यहाँ से आके सिलेक्ट कर लेना है। एंड यहाँ पे वो टेक्स्ट आप नोट्स में भी सेव कर सकते हो, पेजेस में कर सकते हो, नंबर्स में कर सकते हो। बेसिकली आपको यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शन मिल जा रहे हैं। इन माई केस मैं नोट सेलेक्ट करूंगा एंड जो भी सेंडर ने लिखा हुआ है वो यहाँ पे मेरे को देखने को मिल जाएगा। शॉर्टकट्स अगर आपको मजेदार लगे तो आपको सिर्फ इतना ही करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल पे पहली बार सब्सक्राइब कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करिए। देखते रहिए ologyntech in hindi, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।